तो 5 best laptop for heavy softwares तो थो बैं अगर आप heavy software पर काम करते हो video adding करते हो photo adding करते हो programming करते हो coding करते हो architecture student यह office work में आपको loaded file पर काम करते हो मैं आज आपको laptop बताँगा जो कि आपके लिए perfect deal हो जाएंगे अगर आपने काम करना है टाइम पिड़ काम करना आपके लिए perfect deal होने बाले है तो वीडियो के साथ बने देना इसके पड़ मत करना प्लस भी मैं आपको इतना कहा देना चाहता हूँ अगर आपका बज़े नाइटी ताउज से लेके दो लाग है हम आज इस budget range की बात करेंगे तो यह अगर आपका बज़े नाइटी ताउज से लेके वान लाक टैन ताउजन तक हो जाता है इस प्राइज रेंज में मैंने रखे हैं दो लैप्टप यह दोनु लैप्टप असूस की और से आते हैं प्लस यह बहुत तगड़े लैप्टप है मैं बात करहा हूँ असूस र उसके बाद अगर आपने कोडिंग करनी हैं अगर अपने कोडिंग करनी आप कोडिंग की मैं आपको deeply बता देता हूँ तो सबसे पहले बात करते हैं Asus ROG CX-G 15 की तो display की बात करूँ आपको 15.6 full HD plus display मिल जाती जो की iPlus level display जो की 144 refresh rate के साथ आती है पूर साथ की बात करूँ इसमें आपको i7 भी मिल जागा 10th generation के साथ i5 भी देखने को मिल जागा ठीक है i5 का प्राइस थोड़ा सा कम होगा i7 जो है वो आपको 90,000 के budget में मिल जागा storage की बातों को 16 GB RAM वीरेट जो है वो आपको मिल जागा 90,000 के budget में प्लस आपको 512 GB SSD देखने को मिल जाती ग्राफिक कार की बात करूँ आपको 4 GB भी मिल जागा 6 GB भी मिल जागा उपरेणी जेस्तों की बात करूँ आपको विड़ो टैम लिजाती है बैटरी की बातों को 7-8 आवर्स का बैटरी बैक पर वाइड कर देता अगर आपको यह हवी साफ्टरों पे काम भी करते हो हुआ ठीक है प्राइस की बात करूँ इसका प्राइस आपको 90 ताउन से लेकि 95 वाउन जो मैं स्पेशिकेशन बता रहूँ आपको 90 ताउन से लेकि 95 वाउन प्रश कि बज़ेण में असूस रउक से दृक्स में देखने को मिल जाएंगे तो मैंने आपको बता दिया, सूस रॉक से ट्रिक्स के, अब यह आगे बात करते हैं, सूस रॉक जाबरस G14 की तो डिस्प्ले की बात करूँ, आपको 14 इंच फ्लेश्टी प्लस डिस्प्ले मिल जाती, जो की आई पैस एंटी के लिए डिस्प्ले है, पर सासर की बात करूँ, आपको AMD Ryzen 5 भी मिल जागा, 7 भी मिल जागा, storage की बात करूँ, आपको 8 GB RAM भी मिल जागी, 16 GB RAM भी मिल जागी, expandable आप कर सकते हो, प्लस आपको 1 TB SSD देखनी को मिल जागी, graphic card की बात करूँ, आपको GTX graphic card भी मिल जागा, RTX भी मिल जागा, जतना पे करोगे, सॉरी, उसके according आपक भी चला जाता है, ठीक है, यह specification की according है, जो भी आप लेना चाहते हो, उसके according आप देख लेना, price increase, decrease होता जाएगा, तो यहार, main specification मैंने आपको दोनों ही laptop के बता दीए, अगर देखा जाए, लुकवाइस देखा जाए, तो यहार, Asus Rock Zabras G14, जादा लुकवाइस जादा करने है, video editing करने है, animation करने है, coding करने है, programming करने है, school में चाहिए, university में चाहिए, office के लिए चाहिए, gaming करना चाहिए, तो लाप्सिंग करना जाते है, अपर सभी के लिए यह दोनों laptop perfect deal हो सकते है, दोनों की display quality बहुत अगरी मिल जाते है, अग भी आगे बात करते है, अगर आप है, जिसपे, आप gaming कर सको, last in, रखते हैं, video editing कर सको, and photo editing कर सको, and दो laptop रखे है, अगर आपने, as a pro काम करना, as a professional काम करना, अगर आपने architecture करते हो आप ढोरों में कर सकते हो मतलों जो भी आप लेना चाथे हूं चाहते हो, उस पर करते हो, आपके लिए बता देता हु, तो दो लैप्ट आप की बात कर ले नगा, तो सब्से पहले, बात करते है नमबर टू पर रखा है इस सर्फ डिटर को अगर इस लैप्टाप की बात करूं तो यह गेमिंग के लिए पोफिल्ट है एज अ क्रेटर अगर आपने कोई भी हैवी सॉफ्टर यूज करना है आज तक का आप नॉमली इसली कर सकतो है एंड नमबर वान की बात करना चाते हो आपके लिए यह दोनों लैप्टाप परफेक्ट हो सकते है वह कैसे हो सकते है मैं आपको स्पैसिफिकेशन बता दे तो आपको खुद बाखुद ही पता चल जाएगा तो यहर पहले बात करते है इस सिर्फ डिटर की डिस्प्ले की बात को को फिफ्टीं इस आती है पर सब्सक्राइस की बात करूंंक आपको आई से जैवन टेन से मिल ज्फटी मेंद देखनें पज़र में इसर पडेटर देखने को मिल जाएगा भी नम्बर वान की बात करो नम्बर वान पर मैंने रखा है असूस टाफ गेमिंग तो डिस्प्ले की बातों को 15.6 फुलस टी प्लस डिस्प्ले मिल जाती जो की 144 रिफ्रेश्च लिड के साथ आती जो की आईपैस लेवल पैनल डिस्प्ले प्रोसेसर की बातों को AMD राजन 7 देखने को मिलता है बैंटरी लाफ की बातों को 48 आपस का बैंटरी लाफ मिल जाता है प्राइस की बात करूं दिवाली फैस्टिवल में ये लैप्टप आपको 92,000 के बज़ड़ में मिलता था लेकिन अभी इसका प्राइस जादा होगा आपको मिलेगा 1,15,000 के बज़ड़ में या 1,20,000 के बज़ड़ में तो अभी मैंने आपको दो लैप्टप के स्पैसिफिकेशन बता दिया तो इनको इस बज़ड़ रेंज में इसलिए रखा कई बंदी होते हैं जिनको गीमिंग भी करनी होती है लास्टिंग भी करनी होती है आपके लिए ये लैप्टप पॉफेक्ट डील हो जगते हैं अभी बात करते हैं अगर आपने एज़ा प्रो काम करना है अपके लिए मैं लैप्टप बताने लगाँ सीवी बात करते हैं नमबर टू की नमबर टू पर यार मैंने रखा है असूस जैन्बुक दूओ को अगर इस लैप्ट एंड आपको बहुत पसंद आने वाला है तो अभी इसके में स्पेसिफिकेशन की बात करें डिस्पले की बातों को 14 इंच फूल एस्टी प्लस डिस्प्ले मिल जाती है जो की आइपस लावल डिस्पले है सेकेंड डिस्पले की बात करूं आपको 12.6 इंच की फूल एस्टी स्पेसिकेशन आपको चाहिए उस लाफिक आपको एक लाख बीस हजार के सांथ आपको 100 देखने को मुल जाएगा उसके सब्सक्राइबाइब? होते जाएंगे अभी number one की बात करते हैं number one पर यार मैंने रखिया hp spectre x360 अगर इस laptop की बात करूं बहुत professionals के पास जब बहुत international creators के पास आपको ये laptop देख ठीक हो मिल जाता अगर आपने कोई भी heavy software पर काम करना है उसके बाद अगर आपने office के data काम करना है ये laptop आपके लिए perfect deal हो सकता है आपको 4k display मिल जाते हैं जो की touch screen है इसके main specification की बात कर लेते हैं तो यह display की बात हों को 15.6 inch 4k touch screen मिल जाते हैं जो की hp pen के साथ आजी है जिसके साथ आप यूज कर सकोगे processor की बात करूं आपको i7 10th generation के साथ मिलता storage की आपको 16GB RAM मिल जाते हैं प्लस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाते हैं graphic card की बात करूं आपको GTX 1660 Ti4GB मिल जाता है प्रेणी system की बात करूं आपको Windows 10 मिल जाते हैं बैंटरी लाफ की बात करूं को देखने को मिल जाएंगे HP spectrax 360 में तो यहार main specification अभी मैंने आपको इन दोनों laptops के भी बता दिये तो बही अगर आप ऐजा pro काम करते हो कहीं पर आपने laptop को लेकर जाओगे वो look बहुत सही होने वाली है मैं सच बोलूँगा जितने भी मैं आपको laptop बताऊंगा वो पूरे loaded होने वाले हैं अगर आप पैसे खर्ज लेते हो ना तो आपके पैसे बिल्कुल भी खराब नहीं होने वाले अभी आगे बात करते हैं अगर आपका budget देड़ लाग से दो ला प्रसासर है बहुत तगड़ा प्रसासर देखने को मैं जाता है अगर मैं बात करो Apple MacBook Pro कि मैं बस आपको इतना बोलना चाहता हूँ अगर आपने दोनों में से जो भी लेनी है आप ले सकते हो बस आपने 16GB RAM की और जाना उसके नीचे आपने नहीं जाना 8GB के और मत जाना in future आ इतना पे करो कि उसके अकॉर्डिंग आपको स्पैसिफिकीशन मिल जाते हैं प्लस मैं आपको इतना बता देना चाहता हूँ जो Apple MacBook Pro होती है वो बनी ही यार फॉर क्रेटर्स के लिए बनी ही ड्वालपर्स के लिए अगर आप स्टूड़न ओ आफिस पर के लिए चाहिए वी अगर मे वुक्te आपको मेरी वीडियो यही पर हो जाते है खत्रम तो यार अभी मैने आपको इतने झाल